ये है भारत, जहाँ सरेआम गोलियाँ पहले आमजन को तो मारी ही जाती थी, लेकिन अब दहशतगर्दों ने पुलिसकर्मियों को भी नहीं छोड़ा। ये कायराना हमला सीसीटीवी में भी कैद हो गया। जानकारी अनुसार jammu kashmir की ग्रीष्मकालीन राजधानी में रविवार को एक आतंकवादी ने कायराना हमले में पुलिसकर्मी को शहीद कर दिया। श्रीनगर के खानियार इलाके में आतंकवादी ने बेहद करीब से गोली मार दी और भाग गया। उसकी कायराना हरकत सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी करके आतंकी की तलाश शुरू कर दी है। अधिकारियों ने बताया कि आतंकवादी ने probationary sub inspector Arshad Ahmad Mir को पीछे से गोली मारकर घायल कर दिया था। घायल अधिकारी को सोरा के एसकेआईएमएस अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन उन्हें नहीं बचाया जा सका। अधिकारियों ने यह भी बताया है कि घटना करीब दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट पर हुई। सीसीटीवी में आतंकवादी खानियार बाजार में पीछे से बेहद करीब से अधिकारी को दो बार गोली मारते हुए दिखा है, लेकिन बड़ी बात तो ये है कि पुलिस अधिकारी के हाथ में उस समय कोई हथियार नहीं था और वो टहलते हुए नजर आ रहे हैं। अचानक पीछे से आकर आतंकी उन पर गोलियां बरसा देता है। लोग इधर-उधर डरकर भागने लगते हैं। इसी बीच आतंकी के पीछे भागता हुआ भी कोई दिखाई देता है। इस घटना के बाद से स्थानीय लोगों में गुस्सा भरा हुआ है। कुपवाड़ा जिले के रहने वाले प्रोबेशनरी उप निरीक्षक अरशद अहमद एक आरोपी को मेडिकल जांच के लिए अस्पताल लेकर गए थे। वहां से लौटते हुए रास्ते में उन्हें गोली मारी गई। दूसरी तरफ पुलिस जवान को श्रद्धांजलि देने के लिए घाटी के वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों ने अपने ट्विटर डीपी में अरशद अहमद की फोटो लगाई है। फोटो के साथ सभी पुलिस अधिकारियों ने hashtag we all are Arshad भी लिखा है। पत्रकारों से बातचीत में सिंह ने कहा कि हत्याकांड में संलिप्त लोगों की पहचान कर ली गई है, जल्द ही उन्हें सजा भी मिलेगी। पुलिस प्रमुख ने कहा है कि युवा अधिकारी की हत्या बहुत दुखद है। डीजीपी ने कहा, हमने सेवा की शुरुआत में ही एक युवा साहसी अधिकारी को खो दिया है। वो अभी पुलिसिंग सीख ही रहा था। उसे एक आरोपी को अस्पताल ले जाने की ड्यूटी दी गई थी और वहां से लौटते हुए उसकी गोली मारकर हत्या कर दी गई।